बाबा कहते हो यही बचे मेरे ताज तुम्ही नैन के नूर लाड़ लो मेरी आवाज तुम्ही मेरी दुनिया में तेरे दम से उजाला है तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है एक वरिष के एक शाक पर निकले हुए पत्ते भी पास पास अलग अलग होते हैं पीपल का पेड़ है यह पीपल के पेड़ के पत्ते हैं एक बच्चे को को ड्राइंग कर दो वो भी कर देगा सब में कुछ जनरल एक जैसी प्रकृति होती है लेकिन फिर भी एक नहीं मिलता दूसरे से अलग अलग हैं तो यह अलग अलग जो वरियाटी है इसी से वरियाटी ड्रामा बनता है जैसे बगीचे में अलग अलग फूल हो अलग अलग फल हो संसार में अलग अलग पक्षी हो अलग अलग फसले हो तो अलग अलग होने से संसार की शोबा है ये खेल बनता है उसके बिना ये खेल नहीं चल सकता ये जो प्ले है ड्रामा है ये नहीं बन सकता और ड्रामा तो मनोरंजन के लिए होता है एंजाय करने के लिए हर कोई उसमें पार्टिसिपेट करना चाबता है तो ये ड्रामा तो हो नहीं सकता और क्या करेंगे तो ये इन बिल्ड है इन बिल्ड क्या है कि इस ड्रामा में आत्मे रादिय विन आशी हैं और अलग अलग संस्कार, अलग अलग विचार, अलग अलग कर्वों वाली है इसको आप चेंज नहीं कर सकते ये चीज इन बिल्ड है ये बनी बनाई है बनी बनाई ये बात है ये किसी ने बनाया नहीं इनको परमात्मा ने बनाया नहीं या किसी और ने कुछ इनको बनाया नहीं ये सुभाव से ही अनादी और अविलाशी है तो ये इस से व्यक्तिवाद होता है individualism अलग अलग हर किसी का सोचना अलग अलग है तो फिर क्या नतीजा निकलता है हर कोई अपना-पना selfish होना शुरू होता है अपना-पना सौार्थ पूरा करना शुरू करता है अलग अलग होने से अलग अलग होगा अलग property चाहिए अलग बोजन के सामान चाहिए उसको अलग अलग साधन चाहिए तो अलग अलग साधन होने से वो दूसरों के भी अलग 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 चाहिए तो कलेश होने की संभावना होती है जब अलग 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 चाहिए तो तो अलग अलग की जहां beauty है हुँ भी है वो इन बिल्ट उसके मेरिट्स है वैसे ही अगर वो रूप बदल लेता है तो वो डी मेरिट बन जाता है वो फिर नुकसान दे हो जाता है दुनिया में जो कलैकलेश है वो इसलिए है कि उसमें इंडिविज्यूलिजम है इसलिए लोगों ने कहा कि सोशलिजम हो कम्यूनिजम हो समाज के लिए हो व्यक्ति के लिए नहीं तो ये कोशिश की उन्होंने बदलने की कि जिससे व्यक्ति हर कोई अपने लिए सिर्फ ना सोचे लेकिन उससे हुआ क्या कुछ फैदा जो और ने किया उसका वो रिज़र्ट तो निकला नहीं गम्यूनिजम खतम हो गया समाजवाद जिनों ने कहा ओस समाजवाद में भी कितनी बुराईया आवी अब दुनिया में जितनी बुराईया है individualism से भी गुराईय है अब ये सारा corruption है कल Armliningia में उन्हें मिनिछ प्राइम मिनस्टर को मार दिया क्यों मार दिया कहते हैं ये corrupt आ है इनlightly पैसा अकटा किया हुआ है corrupt आ है तो corrupt क्यों होता है वेक्ती अपने लिए पैसा अकटा करता है दूसरा का बला नहीं सोचता अपने लिए एक अठा करता है ये करॉप्शन क्यूं है ये भी सेलफिशनेस का एक रूप है अपने लिए तो ये बाबा जो कहते हैं मेरा तेरा छोड़ो बच्चे मेरा तेरा छोड़ो ये दुनिया में सारा जगड़ा मेरा तरह का है जो व्यक्तिवाद ने इंडिविजुलिजम ने ये रूप ले लिया स्वार्थ का सेलफिशनेस का तो उस सेलफिशनेस से सारी बुराईया पैदा हुई ये मेरा बेटा है फलाँ बेटा तेरा बेटा है इसलिए मुझे ये मेरे बेटे के लिए चाहिए दो भाई आपस में होते हैं एक के एक बच्चा है दूसरे के दो बच्चे हैं बिजनेस में दोनों भाई पार्टनर हैं और आपस में जब बड़े बच्चे हो जाते हैं वो कहता है मेरे बच्चों को भी इसमें पत्ती दो पार्टनर बनो खहता है बना लो एक बेटा तुम्हारा एक बेटा मेरा पार्टनर बना दो कहता है नहीं मेरे तो दो बेटे हैं दो बेटों को पार्टनर बनो वो कहता है दो को तो नहीं बनूँगा एक को बनूँगा लड़ाई हो जाती है जगड़ा हो जाता है तो ये मेरे दो बेटे हैं इनको पार्टनर बनो ये तेरा एक बेटा है तुम उसको बनो तो आप देखेंगे सारे जगड़े का कारण क्या है मेरा तेरा ये मेरा देश ये तेरा देश ये मेरे रिष्टेदार ये तेरे रिष्टेदार नेपोटिदम जिसको कहा जाता है कुमबा बाद भाई बतीजा बाद ये मेरा भाई और बतीजा है ये तेरा भाई और बतीजा है है जी तो ये संसार में मेरे तेरे को लेकर ये सब कुछ होता है व्यक्ति बाद का इससे मनुश का अगर सेलफिशनेस हो जाता है स्वार्थ हो जाता है मतलबी बन जाता है तो ये इतनी बुराईयां बुराईयों का जो सारा वरिक्ष है कल्ब वरिक्ष से भी बड़ा है कल्ब वरिक्ष से भी अगर आप हिसाब लगाने लगें बुराईयों के सूख श्मार स्तूल कितने रूप है वो अने एक प्रकार के रूप हमारे सामने आते हैं ताज तख्त और तिलक की हमको अमर जागीर दी जिन्दगी जीने की हमको एक नई तद्वीर दी आपने बाबा हमें